एक प्रोफेसर क्लास ले रहे थे, क्लास के सभी छात्र बड़ी ही रुचि से उनके लेक्चर को सुन रहे थे, लेकिन उन छात्रों के बीच कक्षा में एक छात्र ऐसा भी था, जो चुपचाप और गुमसुम बैठा हुआ था, प्रोफेसर ने पहले ही दिन उस छात्र को नो सर वो छात्र कुछ हिचकिचाते हुए बोला, मेरे अतीत में कुछ ऐसा हुआ है, जिसकी वजह से मैं परिशान रहता हूँ, समझ नहीं आता क्या करूँ, प्रोफेसर भले व्यक्ती थे, उन्होंने उस छात्र को शाम को अपने घर पर बुलवाया, शाम को जब छात्र प्र प्रोफेसर के घर पहुचा, तो प्रोफेसर ने उसे अंदर बुला कर बैठाया, फिर स्वयम किचन में चले गए और शिकंजी बनाने लगे, उन्होंने जान बूच कर शिकंजी में ज्यादा नमक डाल दिया, फिर किचन से बाहर आकर शिकंजी का गिलास छात्र को दे कर कह ये लो, शिकंजी पियो, छात्र ने गिलास हाथ में लेकर जैसे ही एक घूंट लिया, अधिक नमक के स्वाद के कारण उसका मुह अजीब सा बन गया, ये देख प्रोफेसर ने पूछा, क्या हुआ, शिकंजी पसंद नहीं आई, नहीं सर, ऐसी बात नहीं है, बस शिकंजी कहा, नहीं सर, बस नमक ही तो ज्यादा है, थोड़ी चीनी और मिलाएंगे, तो स्वाद ठीक हो जाएगा, ये बात सुन प्रोफेसर बोले, सही कहा तुमने, अब इसे समझ भी जाओ, ये शिकंजी तुम्हारी जिंदगी है, इसमें घुला अधिक नमक तुम्हारे अतीत के बुरे अनुभव हैं, जैसे नमक को शिकंजी से बाहर नहीं निकाल सकते, वैसे ही उन बुरे अनुभवों को भी जीवन से अलग नहीं कर सकते, वे बुरे अनुभव भी जीवन का हिस्सा ही है, लेकिन जिस तरह हम चीनी घोल कर शिकंजी का स्वाद बदल सकते हैं, वैसे ह बुरे अनुभवों को भूलने के लिए जीवन में मिठास तो घोलनी पड़ेगी न? इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अब अपने जीवन में मिठास घोलो। प्रोफेसर की बात चात्र समझ गया और उसने निश्चे किया कि अब वह बीती बातों से परेशान नहीं होगा। झाल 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 झाल